आज के समय में चोरों के हौसले इतने बुलंद हो चुके हैं कि वो किसी भी घटना को अंजाम देने के लिए जरा भी सोचते नहीं हैं। एक ऐसी घटना Maharashtra के भीड़ के धारूर इलाके की, जहां बीते शनिवार की रात को चार नकाब चोर ATM में पहुंचते हैं और फिर धीरे धीरे करते हुए उस ATM को महज दो मिनट के अंदर ही उखाड़ लेते हैं और उस ATM को पिकअप गाड़ी में लादते हैं और फिर लेके फरार हो जाते हैं। असल में पूरा मामला जो है वो बीती शनिवार रात के दो बजे का है। स्क्रीन के बगल में आपको वीडियो दिख रही होगी, महज दो मिनट के अंदर ही ये जो ATM नकाबपोश चार लोग वहां पहुंचते हैं, चार चोर पहुंचते हैं ATM में, SBI का ATM रहता है और जो इलाका पड़ता है वो धारूर पड़ता है, भीड़ भीड़ जिले का धारूर इलाका। जिसके बाद उस सीसीटीवी फुटेज तत्काल वायरल होनी शुरू हो जाती है, पुलिस कंट्रोल रूम में इसकी सूचना मिलती है और फिर देवीदास वाघमारे जो कि इंस्पेक्टर रहते हैं उस थाने के धारूर के, वो तत्काल अपनी टीम को लेके पहुंचते हैं तो देखते हैं कि चोर तो यहाँ से लापता हो चुके हैं, मतलब लेके रफू चक्कर हो जाते हैं। जिसके बाद तत्काल वो अपनी टीम को लेके पीछा करना शुरू करते हैं और फिर करीब चार घंटे की मशक्कत के बाद जब चोरों को लगता है कि अब तो हम पकड़ा जाएंगे, चोरी हमारी पकड़ी जाएगी, और तत्काल उस ATM को करीब चार घंटे वाघमारे की पूरी टीम को छकाने के बाद चार घंटे उनका पीछा जब पुलिस कर ही रही थी तो चोर चार घंटे के बाद उस ATM को फेंक के फरार हो जाते हैं। फिलहाल उस ATM में जो रकम थी इक्कीस लाख सात हज़ार दो सौ कुछ रुपए उस ATM में रकम पड़ा हुआ था। जितना भी रकम था सब कुछ रिकवरी हो चुका है, लेकिन उन चोरों की तलाश है पुलिस को। आखिर किस तरीके से चोर महज दो मिनट के अंदर ATM को उखाड़ के लेके भग जाते हैं, ये कहीं ना कहीं एक बड़ा सवाल भी है कि किस तरीके से ATM, जो कि कह सकते हैं कि खास करके SBI का ATM, किन सुरक्षा मानकों को कह सकते हैं कि क्या सुरक्षा मानक होने चाहिए और किस तरीके से महज दो मिनट के भीतर ही ATM को ही उखाड़ लेते हैं, ये कहीं ना कहीं बड़ा सवाल है। और इस पे सरकार को पहल करनी होगी, क्योंकि लगातार ऐसी घटनाएं अब सामने आ रही हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से पता चल रहा है कहीं ATM तोड़ के cash चोरी हो जा रहा है। और अब तो सोचिए इतने उनके हौसले बुलंद है कि सीधे ATM ही उखाड़ ले जा रहे हैं, वही महज दो मिनट के भीतर, मतलब आपकी पलक झपकते ही ATM मशीन पूरी तरीके से आपके इलाके से गायब हो जाएगी। फिलहाल ये वीडियो सोशल मीडिया के माध्यम से बहुत अधिक शेयर किया जा रहा है, लोग देख रहे हैं और चोर जो चोर महज दो मिनट के अंदर ATM को उखाड़ ले जा रहे हैं, जानने का प्रयास कर रहे हैं किस तरीके से महज दो मिनट के अंदर ATM को उखाड़ ले गए। ये वीडियो अगर आपको भी अच्छी लगे तो अधिक से अधिक शेयर करें और अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बराबर में बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाएं।